गितांजली श्री के उपन्यास टॉम ओफ सेंड को अंतराश्ट्रिय बुकर प्राइज मिला है। बाद में लेखिका और अनुवादक डेजी रॉक्विल ने इस उपन्यास का अंग्रेजी में अनुवाद किया। मैं हैरान होने के साथ बहत खुश खुद को सम्मानित महसूस कर रही हूँ। इस पुरसकार के मिलने से एक अलग तरह की संतुष्टी है। रेट समादी, टॉम ओफ सेंड, उस दुनिया के लिए एक शोगीत है जहां हम रहते हैं। बुकर निश्चित रूप से इसे कई और लोगों तक पहुचाएगा। गीतांजली श्री ने आगे कहा, मेरे और इस पुस्तक के पीछे हिंदी और अन्य दक्षन एशियाई भाशाओं में एक समरद और साहितिक परंपरा है। बाशाओं के कुछ बहतरीन लेख़गों को जानने के लिए विश्व साहित अधिक समरद होगा। इस तरह की बाचीज से जीवन की शब्दा वली बढ़े। महिला के जीवन के हर पहलू और आश्वर चेकित कर देने वाले उस अतीत में ले जाता है जहां उसे बटवारी के दर्द का सामना करना पड़ा। गीतांजली श्री का जन्म 1957 में उत्तर प्रदेश के महनपुरी में हुआ था, काफी समय से वे दिल्ली में रहती हैं। रेट समादी टॉम ओफ सेंड गीतांजली श्री का पाँचवा उपन्यास है। मुलूप से 2018 में हिंदी में प्रकाशित हुआ टॉम ओफ सेंड को अगस्त 2021 में ब्रिटेन की टिल्टेड एकसेस प्रेस ने अंग्रेजी में प्रकाशित किया। उनके इस किताब का अनुवाद अमेरिका के वर्मोंट में रहने वाली मशहूर चितरकार लेखिका और अनुवादक डेजी रॉक्वेल ने किया। इससे पहले भी उनके करतियों का अंग्रेजी, फ्रेंच, जर्मन, सर्बियन और कोरियन भाषाओं में अनुवाद हुआ है। और कैमरे के पीशे हैं पंकरच, देखते रहें दिलला लाटो, शुक्रिया।